जम्मू कश्मीर से कन्या कुमारी तक, एहमदाबाद से अगरतला तक, बिग ब्लिस! हर कारोबारी की, खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान! साउथ अमेरिकी देशों में सूखे के चलते सोयाबीन के उतपादन में कमी आ सकती है, ब्राजील और अर्जेंटीना में सोयाबीन के उतपादन में कमी रहने के चलते, वैश्विक सोयाबीन उतपादन कम रह सकता है इससे अमेरिकी सोयाबीन की कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है कमजोर उत्पादन और स्टॉक में कमी के कारण खाद तेलों में मंदी की स्थिती नहीं बन पा रही है इसका असर भारत में भी खाद तेलों की कीमतों पर देखने को मिल रहा है सरकार के तमाम प्रियाज भी तेलों की तेजी रोकने में एक के बाद एक असफल होते दिखाई दिए है मंडियों में सोया बीन की आवग बहुत कम है सोया बीन का स्टॉक भी कम ही बताया जा रहा है इस सोयाबीन तेल तिलहन की कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिए हाजर में सोयाबीन तेल तेरा सो रुपए प्रती 10 किलो के उपर बना हुआ है सेवी ने जब इसके वाइदा पर बैन लगाया था तब से सोया तेल NCDX पर 1100 के करीब था वही सोयाबीन दाना की कीमते 6700 के उपर बनी हुई है जानकारों के अनुसा सोयाबीन में आगे और बड़त देखने को मिल सकती है सोयाबीन 7000 के भी पाल जाती नजर आ सकती है आपकी दुकान स्टोर में रखे सामान का पूरा खाता तयार करने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान